दोस्तों यदि आप भी एक बिगिनर्स और आप भी अपने मोबाइल से YouTube पर वीडियो अपलोड करते हैं तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, क्योंकि मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि इस प्रकार से आपको सही तरीके से अपने मोबाइल से ही YouTube पर वीडियो अपलोड करना है। क्योंकि आज के समय में कंपटीशन इतना ज़्यादा है कि यदि आप अपने मोबाइल से वीडियो शूट कर रहे हैं, अपने मोबाइल से वीडियो अपलोड कर रहे हैं, तो आपको कैमरे से वीडियो शूट करने वाले को लैपटॉप से वीडियो अपलोड करने वाले को टक्कर देना है। मतलब आप समझ रहे हैं कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। यदि आपका छोटा यूट्यूब चैनल है तो ऑब्वियस सी बात है कि आपके पास लिमिटेड इक्विपमेंट होंगे, लेकिन यदि आप ही की कैटेगरी का कोई बड़ा यूट्यूब चैनल है तो उसके पास ज़्यादा इक्विपमेंट होंगे, वो ज़्यादा अच्छी क्वालिटी दे पाएगा अपने वीडियोस में, और जो ऑडियंस रहती है वो ज़्यादा अच्छी क्वालिटी का वीडियो देखना पसंद करती है। आप भी यदि एज अ ऑडियंस सोचेंगे तो आप खुद ही यार अच्छी क्वालिटी का वीडियो देखना पसंद करेंगे। सो गाइस, इसलिए आपको अपने लिमिटेड इक्विपमेंट के साथ ही अपने वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके उतना अच्छा बनाने की कोशिश करना चाहिए, अपने वीडियो को प्रोफेशनल बनाने की कोशिश करना चाहिए। और यदि आप अपने वीडियो को प्रोफेशनल बनाना चाहते हैं तो आपको अपने वीडियो के टाइटल लिखने के तरीके में बदलाव करना पड़ेगा, आपको अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिखने के तरीके में बदलाव करना पड़ेगा, आपको अट्रैक्टिव थंबनेल बनाना पड़ेगा, आपको अच्छे अच्छे टेक्स्ट लगाना पड़ेगा, तो ही आपके चैनल का इंप्रेशन बढ़ेगा, आपके वीडियो की रीच बढ़ेगी। और ये डिपेंड करता है आपके वीडियो अपलोड करने के तरीके पे। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि किस प्रकार से आपको अपने मोबाइल से यूट्यूब पर वीडियो अपलोड करना है। तो चलिए चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पे, और मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा।
दोस्तों आपको YouTube पर किसी भी वीडियो को अपलोड करने से पहले उस वाले वीडियो का टाइटल, उस वाले वीडियो का डिस्क्रिप्शन एंड उस वाले वीडियो का टेक्स्ट आपको कहीं पर भी टाइप करके रख लेना है। मैं उसके लिए Notepad का यूज़ करता हूँ, जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे यहाँ पे मैंने अपने वीडियो का टाइटल लिख रखा है, साथ में डिस्क्रिप्शन लिख रखा है। इससे क्या होता है कि आसानी होती है, बस आपको यहाँ से कॉपी करना है, then YouTube पर जाके पेस्ट करना होता है। इस प्रकार से डिस्क्रिप्शन लिख कर रख सकते हैं आप लोग, अपनी सोशल मीडिया अकाउंट की लिंक दे सकते हैं अपने डिस्क्रिप्शन में। साथ ही में यहाँ पे जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे मैं जो भी वीडियो में बताने वाला हूँ वो यहाँ पे लिख दिया हूँ। नमस्कार दोस्तों, मैं आज जो भी वीडियो में बताने वाला हूँ उसके बारे में लिख दिया हूँ। साथ ही में यहाँ पे आप नीचे सब्सक्राइब करने बोल दीजिए, साथ ही में आप यहाँ पे thank you अपना नाम डाल दीजिए, चैनल का नाम डाल दीजिए। उसके बाद मैंने यहाँ पे जो कि ये जो वीडियो है मेरा जो कि मैं अपलोड कर रहा हूँ, ये यहाँ पे मैं आपको टेन बेस्ट एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा जो कि एक बिगिनर के लिए बहुत ही जरूरी है। तो उन सभी एप्लीकेशनों की यहाँ पे लिंक दे दिया है। यदि आप भी किसी एप्लीकेशन या किसी वीडियो के बारे में बता रहे हैं तो आप लोग यहाँ पे लिंक दे सकते हैं। देन उसके बाद आपको लास्ट में Your Query पे क्या करना होगा, आपको यहाँ पे आपका वीडियो जिस भी टॉपिक से रिलेटेड है आपको उससे रिलेटेड सारे के सारे टॉपिक्स यहाँ पे लिख देना है नंबर वाइज। आपको यहाँ पे एक बात याद रखना है कि आपको यहाँ पे कॉमा नहीं लगाना है। आप लोग इस प्रकार से यहाँ पे अपने वीडियो से रिलेटेड जितने भी टॉपिक्स होंगे आप सबको यहाँ पे लिख दीजिए। तो इतना सब कुछ करने के बाद चलिए चलते हैं यूट्यूब पर और मैं वहाँ पे आपको एक वीडियो अपलोड करके बताता हूँ। चलिए ओपन करते हैं यूट्यूब का। आप जैसे ही यूट्यूब को ओपन करेंगे then उसके बाद आपको यहाँ पे प्लस पे टच करना होगा, then उसके बाद आपको यहाँ पे अपलोड वीडियो पे टच करना होगा जैसा कि आप नॉर्मली करते ही है। उसके बाद आपको उस वाले वीडियो को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। आपको यहाँ पे एक बार चेक कर लेना है कि कुछ एडिटिंग में एरर तो नहीं है, कुछ गलत तो नहीं हो गया। आप यहाँ पे एक बार चेक कर लीजिए। Then उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट करना होगा। नेक्स्ट करने के बाद आपको अब यहाँ पे क्या करना होगा, अब यहाँ पे आपको इजी स्टेप यही है कि आप Notepad में जाइए और वहाँ से आपने जो भी टाइटल लिख रखा है उसको कॉपी करना है सिंपली से। चलिए मैं यहाँ से इस वाले टाइटल को कॉपी कर लेता हूँ।
यहाँ से मैंने टाइटल कॉपी किया, देन उसके बाद यहाँ पे मैं उसको पेस्ट कर दूंगा। ठीक उसी प्रकार से डिस्क्रिप्शन को यहाँ से सेम टू सेम कॉपी करना होगा, जो कि मैंने डिस्क्रिप्शन लिख रखा है। यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, देन उसके बाद सारा का सारा डिस्क्रिप्शन यहाँ पे मैंने कॉपी कर लिया इस प्रकार से। देन उसके बाद मैंने यहाँ पे डिस्क्रिप्शन पे जाके उस वाले डिस्क्रिप्शन को यहाँ पे पेस्ट कर दिया। तो जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे यहाँ पे मेरा टाइटल भी तैयार हो गया, मतलब टाइटल भी मैंने यहाँ पे डाल दिया है, साथ ही में डिस्क्रिप्शन भी डाल दिया है। आप लोग भी इस प्रकार से डिस्क्रिप्शन पहले से टाइप कर सकते हैं, उसके बाद यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं एक बात बता दूँ कि आप यहाँ पे कभी भी अपने डिस्क्रिप्शन में कामा का यूज़ नहीं कीजिए, वो यूट्यूब की कम्युनिटी गाइडलाइंस के अगेंस्ट रहता है। उसके चलते आपके चैनल पे कॉपीराइट क्लेम आ सकता है, कॉपीराइट स्ट्राइक आ सकता है, आपका चैनल डिलीट हो सकता है। तो आप ध्यान रखिए कि आप कभी भी अपने डिस्क्रिप्शन में कामा का यूज़ ज़्यादा नहीं कीजिएगा। तो यहाँ पे इस प्रकार से आप लोग डिस्क्रिप्शन लिख दीजिए। लास्ट में यहाँ पे आप हैशटैग भी लगा सकते हैं, आप यहाँ पे चार या पाँच हैशटैग लगा दीजिए अपने हिसाब से। तो मैं यहाँ पे हैशटैग लगा देता हूँ। चलिए दोस्तों मैंने यहाँ पे तीन हैशटैग लगा दिया। देन आपको यहाँ पे बैक करना होगा। जैसे आप बैक करते हैं आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन मिलते हैं, अनलिस्टेड, पब्लिक और प्राइवेट। यदि आप प्राइवेट रखते हैं तो आपका वीडियो सिर्फ आप ही देख पाएंगे। यदि आप पब्लिक कर देंगे तो डायरेक्ट ही अपलोड होते ही वीडियो पब्लिक हो जाएगा। और यदि आप अनलिस्टेड रखते हैं तो आपका वीडियो आपके अलावा वही देख पाएगा जिसे भी आप लिंक शेयर करेंगे। आप जब भी कोई वीडियो अपलोड करें तो आप सबसे पहले उसे अनलिस्टेड ही रखिए। जब हम वाईटी स्टूडियो में टेक्स्ट लगाएंगे इस वाले वीडियो के, तब एक बार चेक करेंगे, उसके बाद हम उसे पब्लिक कर देंगे। यहाँ पे मैं अभी अपने वीडियो को अनलिस्टेड ही रखूंगा। देन उसके बाद आप यहाँ पे बैक करेंगे। बैक करने पे आप देखेंगे कि no it is not made for kids, जो कि बाय डिफॉल्ट दिया हुआ है। चलिए इस पर टच करते हैं। जैसे आप इस पर टच करेंगे देन आपको यहाँ पे दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं, yes it is made for kids and no it is not made for kids. इसका मतलब ये होता है कि आपका वीडियो बच्चों के लिए या फिर नहीं है। तो आप जब भी वीडियो अपलोड करें तो आप यहाँ पे no it is not made for kids select करें। देन यहाँ पे बात करें एज रेस्ट्रिक्शन की, तो आप यहाँ पे देखेंगे कि yes restrict my video to viewers over eighteen। Then यहाँ पे नेक्स्ट है no don't restrict my video to viewers over eighteen। तो आप यहाँ पे no don't restrict my video to viewers over eighteen पे टच करें, मतलब कि बाय डिफॉल्ट भी यूट्यूब की तरफ से रहता है। मतलब यहाँ पे ये है कि आपको यहाँ पे no it is not made for kid पे टच करना होगा। सो फ्रेंड्स, आप जब भी कोई वीडियो अपलोड करें तो आप अपने वीडियो में no it is not made for kids select करें। देन उसके नीचे आपको यहाँ पे लोकेशन का ऑप्शन मिलता है, आप यहाँ पे अपने लोकेशन डाल सकते हैं या फिर नहीं भी डाल सकते। यहाँ पे मैंने अपना लोकेशन डाल दिया है। उसके बाद आपको यहाँ पे एड टू प्लेलिस्ट करना होगा। आपने जो भी प्लेलिस्ट बना रखा होगा सारी की सारी यहाँ शो कर देता है, तो आप किसी में भी यहाँ पे डन कर दीजिए। देन उसके बाद यहाँ पे अपलोड पे टच करेंगे तो यहाँ पे वीडियो हो जाता है अपलोड। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा वीडियो अपलोड हो रहा है, तो चलिए इसे फटाफट से टेन जी की स्पीड में अपलोड कर देते हैं। सो गाइस, जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे हमारा वीडियो अभी हो चुका है अपलोड। तो चलिए चलते हैं वाईटी स्टूडियो में, देन वहाँ पे कुछ सेटिंग्स करना होता है। अब वो क्या करना है तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो चलिए चलते हैं वाईटी स्टूडियो में। सो गाइस, जैसे आप वाईटी स्टूडियो ओपन करेंगे देन आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आ जाता है। आपको उस वाले वीडियो को सिलेक्ट कर लेना है। देन उसके बाद आपको यहाँ पे एडिट पे टैप करना होगा।
उसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना होगा, आपने जो भी टाइटल डाला था, जो भी डिस्क्रिप्शन डाला था, वो सारा का सारा यहाँ पे शो कर देता है। अब यहाँ पे आप अपने टाइटल को एडिट करना चाहे, अपने डिस्क्रिप्शन को एडिट करना चाहे तो कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आसानी से यहाँ पे एडिट हो जाता है। यहाँ पे सबसे पहले हम क्या काम करेंगे, सबसे पहले इस पेन वाले आइकन को टच करेंगे। देन उसके बाद हम यहाँ पे कस्टम थंबनेल पे टच करेंगे और हमने जो भी थंबनेल बना रखा है इस वाले वीडियो के लिए उस वाले को सिलेक्ट कर देंगे। तो मैंने यहाँ पे इस वाले वीडियो के लिए इस वाले थंबनेल को बना रखा है। तो जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे, आप भी इस प्रकार से एक अच्छा सा थंबनेल बना लीजिएगा। अब वो थंबनेल कैसे बनाना है तो उसका वीडियो के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग देखिएगा। आपको यहाँ पे एक अच्छा सा थंबनेल लगा लेना है। देन उसके बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट पे टच करना होगा। जैसे आप सिलेक्ट करते हैं तो आप देखेंगे कि आपका जो थंबनेल था वो चेंज हो चुका है। अब आपको यहाँ पे क्या करना होगा, आपको अनलिस्टेड ही रखना है अभी भी। देन उसके बाद आपको यहाँ पे मोनेटाइजेशन यदि आपके चैनल पे ऑन होगा तो यहाँ पे आपको ऑन ऑफ का ऑप्शन मिल जाता है, आप यहाँ पे ऑन कर दीजिएगा यदि ऑफ होगा तो। उसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना होगा, no it's not made for kids. जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आप जब भी कोई वीडियो अपलोड करें तो आपको वहाँ पे no it is not made for kids select करना है। तो आप यहाँ पे no it is not made for kids select करें। यदि यहाँ पे थोड़ी सी डिटेल में बात करें इसकी तो इसका मतलब ये होता है कि आपका जो वीडियो है वो बच्चे लोग देख सकते हैं या फिर नहीं, 18 प्लस है या नहीं। तो आप यहाँ पे no it is not made for kids select करें। इससे क्या होगा कि आपके वीडियो सभी लोग देख पाएंगे। देन यहाँ पे आप बैक करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना होगा, आपको यहाँ पे प्लेलिस्ट का ऑप्शन मिलता है, आप यहाँ पे किसी भी प्लेलिस्ट में सिलेक्ट कर सकते हैं। देन उसके बाद आप यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या रहता है कि आप यहाँ पे टेक्स्ट क्या क्या डालते हैं। अब आपको यहाँ पे टेक्स्ट डालना होता है तो उसके लिए आप क्या करेंगे, आपका वीडियो जिस भी टॉपिक से रिलेटेड है, तो मेरा जो यहाँ पे वीडियो का टाइटल क्या है, थोड़ा सा यहाँ पे गलत हो गया, इसे ठीक कर देते हैं। अब टेक्स्ट का मतलब क्या होता है कि आपके वीडियो को लोग कितने प्रकार से सर्च कर सकते हैं, मतलब कि आपके वीडियो का जो भी टाइटल होगा उससे रिलेटेड आपको सारे के सारे टाइटल आपको अपने टेक्स्ट में यहाँ पे डाल देना है। और लोग क्या सर्च करेंगे तो उनको मेरा वीडियो दिखाई देगा। आपको सोचना है अपने वीडियो के टाइटल के अकॉर्डिंग और उसी हिसाब से आपको यहाँ पे टेक्स्ट में डाल देना है। तो मैं यहाँ पे अपने वीडियो के लिए टेक्स्ट डाल देता हूँ तो आपको थोड़ा सा ज़्यादा क्लियर हो जाएगा कि भैया टेक्स्ट कैसे लगाए जाते हैं। और आपको यहाँ पे टेक्स्ट कैसे लगाना है, आपको जब भी आप कोई भी टेक्स्ट लगाए उसके बाद आपको यहाँ पे कॉमा लगाना होता है। तो मैं यहाँ पे आपको बताता हूँ कि किस प्रकार से आपको टेक्स्ट लगाना है। आप जैसे यहाँ पे किसी भी टैग को लिखेंगे उसके बाद आप यहाँ पे जैसे ही कॉमा लगाएंगे तो वो टैग बन जाता है। इसी प्रकार से आप लोग जितने भी टेक्स्ट लगा सकते हैं आप लोग यहाँ पे लगा दीजिए। तो मैं यहाँ पे फटाफट से सारे के सारे टेक्स्ट लगा देता हूँ, उसके बाद हम इसे कर देंगे पब्लिक। सो फ्रेंड्स, अभी मैंने यहाँ पे सारे के सारे टेक्स्ट लगा लिया है। आप लोग इसी प्रकार से टेक्स्ट लगा सकते हैं। अब टेक्स्ट कैसे लगाना है, टेक्स्ट कहाँ से मिलते हैं, उस पर मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप लोग देख लीजिएगा, बहुत ही अच्छा वीडियो है। देन उसके बाद आपको यहाँ पे सिंपली से क्या करना होगा, सॉरी यहाँ पे आपको बैक नहीं करना है, आपको यहाँ पे जैसे आप टेक्स्ट लगा के हो जाएगा उसके बाद आपको यहाँ पे अनलिस्टेड ही रखना है अभी भी। अब आपको क्या करना होगा, आपको एक बार यहाँ पे सेव कर देना है। अब यहाँ पे जैसे ही सेव करते हैं तो आपका जो वीडियो था, जो भी आपने यहाँ पे चेंजेस किए हैं वो यहाँ पे चेंजेस आ जाएंगे। आपका वीडियो का थंबनेल चेंज हो चुका है। यदि आप टाइटल डिस्क्रिप्शन में कुछ चेंजेस करना चाहते हैं, एडिट करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं एडिट पे टच करके। अब आपको यहाँ पे क्या करना होगा, यदि आप चाहो तो अभी के अभी यहाँ पे इसे पब्लिक कर सकते हैं, आपको एडिट पे टच करना होगा। देन उसके बाद आपको यहाँ पे अनलिस्टेड है तो इसे आप पब्लिक कर दीजिएगा, तो ये जो वीडियो है वो पब्लिक हो जाएगा और सभी के पास नोटिफिकेशन चल जाएगी। आपको यहाँ पे सेव करना होता है पब्लिक करने के बाद।
तो यहाँ पे आप इतना करेंगे तो पब्लिक हो जाएगा। लेकिन आप यहाँ पे क्या करिए, जब भी आपका वीडियो अनलिस्टेड रहेगा तब आप एक बार यहाँ पे जैसे आप यूट्यूब पे टच करेंगे तो आपका वीडियो दिख जाएगा। मतलब कि आप एक बार एरर चेक कर लीजिए कि आपकी एडिटिंग में तो कुछ प्रॉब्लम नहीं है, आपने कुछ आ, मतलब कि कुछ गलती तो नहीं हो गई, आप एक बार चेक कर लीजिएगा। या फिर आप इस वाले वीडियो को किसी से चेक करवाना चाहते हैं तो आप यहाँ पे शेयर पे टच करेंगे तो आपका वीडियो सिर्फ वही बंदा देख पाएगा जिसे आप शेयर करेंगे। और हाँ, आपको यहाँ पे एक बात यह याद रखना है कि जब भी आप अपने वीडियो का टाइटल डालें तो आपको अपने वीडियो के टाइटल में जितने भी वर्ड्स रहेंगे उनका जो फर्स्ट लेटर रहेगा उसको आप कैपिटल लिखेंगे, तो उससे क्या होता है कि आपका टाइटल अट्रैक्टिव लगता है। और आप जितने भी बड़े यूट्यूबरों के टाइटल देखेंगे तो उनके वीडियो के टाइटल में जितने भी वर्ड्स रहते हैं उनका जो फर्स्ट लेटर रहता है वो कैपिटल रहता है। इससे क्या होता है कि वीडियो का टाइटल थोड़ा सा अट्रैक्टिव लगता है, थोड़ा सा अच्छा लगता है। तो गाइस आप लोग इस प्रकार से अपने वीडियो को कंप्लीटली अपलोड कर दीजिए। देन उसके बाद आप लोग पब्लिक करके सेव कर दीजिएगा, आपके वीडियो की नोटिफिकेशन लोगों तक पहुंच जाएगी।
सो गाइस आप लोगों ने देख लिया कि किस प्रकार से आप लोगों को अपने मोबाइल से वीडियो अपलोड करना है। और जब भी आप वीडियो अपलोड करें तो आप उसको डायरेक्ट ही पब्लिक मत कीजिए, आप उसको पहले अनलिस्टेड रखिए, उसके बाद वाईटी स्टूडियो में जाइए, आप उसको वहाँ पे टाइटल चेंज कर दीजिए, डिस्क्रिप्शन लगा दीजिए, टेक्स्ट लगा दीजिए, अच्छा सा थंबनेल लगा दीजिए। उसके बाद आप लोग एक बार चेक कर लीजिए कि कुछ एरर तो नहीं बच गई, उसके बाद उसको आप पब्लिक कर दीजिए। और मुझे उम्मीद है कि आपको इस वीडियो से हेल्प जरूर मिली होगी। और यदि कुछ प्रॉब्लम आती है तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स आपके लिए आप उसका यूज़ कीजिए, ईमेल आईडी, इंस्टाग्राम सबकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप लोग उसका यूज़ कीजिए। आप लोग कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं कि यदि कुछ प्रॉब्लम आ रही है तो। और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना, आपको भी अच्छा लग गया, मुझे भी अच्छा लग गया। चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं ऐसे एक नए वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।